वैसे तो गाइस जियो के एयर फाइबर में आपको रेंज काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। जियो फाइबर के मुकाबले यहाँ पर आपको यहाँ पे 2x जो है वो रेंज देखने को मिल जाता है, यानी कि 2000 स्क्वायर फीट तक आपका यहाँ जो घर है वो कवर करेगा। बट फिर भी अगर आपको रेंज का कमी होता है, इसका रेंज अगर आप इंक्रीज करना चाहते हो तो मेरे पास यहाँ पे एक बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है जिसकी मदद से आप कर सकते हो, ठीक है, एंड फ्री में कर सकते हो। बट इसके लिए आपके पास कुछ होना चाहिए। अब क्या होना चाहिए चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास एक है जियो फाइबर का राउटर रखा हुआ है पुराना वाला, ठीक है। तो अगर आपके पास कोई जियो फाइबर का राउटर है या फिर अगर आपके पास यहाँ पे एयरटेल का भी राउटर है, जैसे कि देख सकते हो मेरे पास यहाँ पे एयरटेल एक्सट्रीम का राउटर है, तो इस तरह का पुराना अगर आपके पास राउटर है तो इसकी मदद से भी आप रेंज को इंक्रीज कर सकते हो। आप कैसे रेंज को इंक्रीज कर सकते हो वो भी मैं आपको लाइव यहाँ पे करके दिखाता हूँ। तो इसके लिए आपको जरूरत होगा एक यहाँ पे लैन केबल का। देख सकते हो मेरे पास ये लैन केबल है। अब इस लैन केबल को सबसे पहले तो आपको इसके पीछे यहाँ पे इंसर्ट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो लैन के बहुत सारे पोर्ट्स दिए गए हैं, तो इनमें से किसी भी पोर्ट में आप सबसे पहले इसको एंटर कर दो, ठीक है। इसको आपने लगा दिया यहाँ पे। अभी क्या करना है आपको, अभी आपको ये जो पोर्ट है वो आपके जो है वो दूसरे वाले राउटर के पीछे आपको यहाँ पे इंसर्ट करना है, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पे एयरटेल एक्सट्रीम का राउटर है एंड यही वाला फिलहाल कनेक्टेड है, तो इसी से मैं यहाँ पे कनेक्ट करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो ऑलरेडी मेरे पास दो लाइन यहाँ पे लगी हुई हैं, तो इनमें से किसी एक लाइन को मैं यहाँ पे निकाल देता हूँ। इसको मैंने यहाँ पे निकाल दिया एंड ये वाली जो केबल है इसको मैं यहाँ पे, सॉरी ये थोड़ा सा खींचना पड़ेगा इधर, हाँ, तो इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ इसके अंदर, ठीक है। तो ये मैंने कर दी इंसर्ट, अब ये हो चुका है कनेक्ट, ठीक है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो है वो करने के बाद रेंज इंक्रीज हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये है मेरा एयर फाइबर, यहाँ पे देख सकते हो कनेक्टेड एयर फाइबर 5G से। अभी मैं स्पीड टेस्ट करके आप लोगों को दिखा देता हूँ कि ये जो है वो जियो का ही एयर फाइबर है एंड यहाँ पे स्पीड वगैरह कितना आ रहा है देख सकते हो, यहाँ पे जियो आ चुका है, ठीक है। अभी यहाँ पे इसको करते हैं एंड चेक करते हैं स्पीड जो हम लोग को कितना देखने को मिल रहा है। एंड स्पीड हम लोग को यहाँ पर देखने को मिल रहा है 30 Mbps का कनेक्शन है तो 30 Mbps की स्पीड आएगा। एंड ये जो मेरा एयरटेल का यहाँ पर राउटर है ये है 10 Mbps वाला कनेक्शन, ठीक है। तो आपको पता ही होगा कि यहाँ पे 10 Mbps आता है एंड डायरेक्टली 40 Mbps आता है एयरटेल में, ठीक है, 30 Mbps नहीं आता उसमें। तो ये है, देख सकते हो स्पीड वगैरह देख चुके हैं हम लोग। अब इसको करते हैं बैक, अभी कनेक्ट करते हैं किससे, एयरटेल एक्सट्रीम से, ठीक है। एयरटेल एक्सट्रीम में हमने यहाँ पे जो है वो LAN cable को कनेक्ट किया था। अभी देखते हैं कि उसमें जो है वो क्या स्पीड आता है एंड क्या नेटवर्क शो करता है। तो यहाँ पे आ चुका है एयरटेल एक्सट्रीम। एयरटेल एक्सट्रीम को करते हैं कनेक्ट, देख सकते हो यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। अभी क्या करते हैं, अभी करते हैं इसका स्पीड टेस्ट, ठीक है। तो ऐप को यहाँ पे देख सकते हैं, एक बार कर देते हैं हम लोग यहाँ पे क्लोज। क्लोज करने के बाद इसको करते हैं वापस ओपन एंड ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ फाइंडिंग प्रोवाइडर में क्या शो कर रहा है, ठीक है।
यहाँ पे देख सकते हो जियो आ चुका है। कनेक्ट देख सकते हो यहाँ पे एयरटेल एक्सट्रीम से है, बट यहाँ पे जो नेटवर्क आ रहा है वो जियो का आ रहा है, because ये इससे कनेक्ट हो चुका है एंड इसका रेंज ये जो है वो अभी एज अ रिपीटर की तरह, रेंज एक्सटेंडर की तरह यहाँ पे काम कर रहा है। तो यहाँ पे अगर मैं एक बड़ी सी केबल को कनेक्ट करता हूँ एंड दूसरे रूम में ले जाता हूँ तो मेरा रेंज जो है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगा। स्पीड देख सकते हो यहाँ पे 30 Mbps आ रहा है, सेम कनेक्शन यही वाला चल रहा है उससे, उसके थ्रू, ठीक है। तो यहाँ पे कोई भी सेटिंग वगैरह भी करने का जरूरत नहीं है, सिंपल सा लैन केबल को कनेक्ट करो, लैन 1 से लैन 1 या लैन 2 से लैन 2, आपका यहाँ पे आराम से काम करेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है वो आराम से अपना एयर फाइबर का रेंज को इंक्रीज कर सकते हो, ठीक है। बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है, आप लोग भी इसको यूज कर सकते हो एंड इसको ट्राई कर सकते हो।